So hello everyone, this Ankit, welcome back to our channel. इस वीडियो में करेंगे इंडियन Navy Agniveer MR का ओरिजिनल पेपर जैसा पूरा प्रैक्टिस पेपर। एक सेक्शन में सामान्य ज्ञान से 25 क्वेश्चन और एक सेक्शन में साइंस और मैथमेटिक्स से 25 क्वेश्चन। 50 क्वेश्चन का पेपर, 30 मिनट का time, language Hindi plus English. सही करने का टारगेट आप किसी भी राज्य से हो 40 प्लस होना चाहिए। अगर आप कुछ ऐसे राज्य से हो जहाँ पे आपकी कट ऑफ 30 से कम जाती है और 30 प्लस स्कोर आ रहा है आपका, तो बहुत अच्छा है। अगर आप इंडियन Navy MR की तैयारी करना चाहते हो किसी भी राज्य से हो भारत के, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए पूरा पेपर सॉल्व करेंगे। बिल्कुल ओरिजिनल पेपर जैसा होता है वैसे पेपर बनाया है। बहुत टाइम लगता है, मेहनत लगती है, तब जाके ऐसे पेपर तैयार होते हैं। तो पूरा पेपर लगाइए बस। पहला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार, the soil type found in maximum quantity in Maharashtra. तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर टिक करिए। तो देखिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली जो मिट्टी है वो है आपकी काली मिट्टी। अच्छा, काली मिट्टी को एक और अन्य नाम से जानते हैं, तो उसका नाम लिखिए सभी लोग कमेंट बॉक्स में। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? Which of the following river was initially known as Arun river. तो सेकेंड नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर टिक करिए सभी लोग। प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? तो वो है आपकी कोशी नदी। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जानी जाती है? Which river of Europe is known as coal river. तो थर्ड नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर टिक करिए। यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी? राइन नदी जो है ये कोयला नदी के नाम से जानी जाती है। तो बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। 0.25 की निगेटिव मार्किंग है एग्जाम में और एक एक नंबर से सिलेक्शन रुकेगा। तो ये याद रखिए, जो क्वेश्चन नहीं आता उसको छोड़ दीजिए। एक टारगेट सेट कर लीजिए कि इतना आपको करना है। ज़बरदस्ती 40-50 करने के चक्कर में मत पड़िए। निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? Which of the following mountain peak is the second highest mountain peak in the world. जो नहीं आता छोड़ दो, अगर आता है कंफर्म है तभी उस पर टिक करो। तो K2 Godwin Austen ये आपकी संसार की दूसरी सर्वोच्च चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं, the author of Prithviraj Raso. तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। पृथ्वीराज रासो के जो लेखक हैं वो हैं चंदबरदाई। 2022 में जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं वो पढ़ के जाना, करंट की भी पूछ ली जाती हैं।
क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का भारतीयों ने बहिष्कार क्यों किया? Simon Commission boycotted by Indians as, तो वाई क्यों किया? तो साइमन कमीशन का भारतीयों ने बहिष्कार इसलिए किया क्योंकि इसमें भारतीय प्रतिनिधित्व नहीं था। तो ऑप्शन नंबर बी, यह भारतीय प्रतिनिधित्व के बिना एक स्वायत्त आयोग था। बी नंबर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? Which is the longest beach in India? तो सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर बताइए। तो भारत में जो सबसे लंबा समुद्र तट है वो है आपका मरीना बीच। तो बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रिंस ऑफ वेल्स ये कप किस खेल से संबंधित है? Prince of Wales Cup is related to which sport? Eighth number question है, right answer. Prince of Wales Cup जो है ये आपका गोल्फ से संबंधित है। तो डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है, दूध के घनत्व को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? An instrument used to measure the density of milk is. तो नाइन्थ नंबर बताइए, दूध का जो घनत्व है वो मापते हैं लैक्टोमीटर से। बी नंबर आपने टिक किया तो आपका जवाब एकदम सही है। 10th number देखिए, शब्द संक्षेप GSLV से आशय है। What is the full form of GSLV? तो देखिए फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, 2 से 3 फुल फॉर्म नेवी में पूछे जाते हैं। तो राइट आंसर इसका बताइए, GSLV का full form geo synchronous satellite launch vehicle. A number इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। मैंने आपको महापीडीएफ में 140 फुल फॉर्म करवाए हुए हैं, 100 फुल फॉर्म YouTube पे भी फ्री ऑफ कॉस्ट करवाए हुए हैं। इन 100 फुल फॉर्म का जो वीडियो लिंक है डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। अच्छा, जो इसका PDF है वो भी मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन में चेक करिए, 100 फुल फॉर्म्स का लिंक होगा, या फिर डिस्क्रिप्शन पे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, तो टेलीग्राम पे भी लिंक डाला है, बाकी डिस्क्रिप्शन पे भी डाल दूंगा। तो ये 100 full forms free of cost है, इसका PDF download कर लेना और रट लेना। 11th number question है, टीपू सुल्तान की मृत्यु सन 1799 ईस्वी में कहाँ हुई थी? Where did Tipu Sultan die in 1799? तो 11th number question का राइट आंसर बताइए। तो टीपू सुल्तान की जो मृत्यु है वो हुई थी श्रीरंगपट्टनम में। सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? Which vitamin makes blood clot in human body? 12th number question right answer tick करिए। तो रक्त का जो थक्का है ये जमता है विटामिन के के कारण।
A number right answer. Ice hockey ये किस खेल का राष्ट्रीय खेल है? Ice hockey is the national sport of which country? तो 13th number question का राइट आंसर बताइए। आइस हॉकी जो है ये आपका कनाडा का राष्ट्रीय खेल है। तो ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन है, लाल मुकुट वाला सारस ये किसका राष्ट्रीय पक्षी है, किस देश का? Red crowned crane is the national bird of. 14th number question बताइए, लाल मुकुट वाला सारस ये किसका राष्ट्रीय पक्षी है? तो ये चाइना का है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है। The largest island in the Indian Ocean is. तो हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो वो द्वीप है आपका मेडागास्कर। ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पाकिस्तान के संदर्भ में ISI क्या है? What is the full form of ISI? 16th number question. तो ISI का जो फुल फॉर्म है वो होता है inter service intelligence. B number इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अच्छा, जो मैं आपको PDF दे रहा हूँ फुल फॉर्म की, उसमें question number 18 CAD full form है, उसमें गलत लिखा हुआ है। और क्वेश्चन नंबर 98 याद नहीं कौन सा फुल फॉर्म है, वो भी गलत लिखा हुआ है। तो 98 का डी सही कर लेना और 18 का भी डी सही कर लेना। कैड का जो फुल फॉर्म है वो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन होता है, उसमें कंप्यूटर ऑटोमेटिक डिज़ाइन पे क्लिक है, राइट आंसर है वो। तो ये दोनों याद रखना उसमें जब PDF download करना। अलेक्जेंड्रिया समुद्र पत्तन है, Alexandria is a sea port of. 17th number question का राइट आंसर बताइए। अलेक्जेंड्रिया जो समुद्र पत्तन है ये आपका है मिस्र का, इजिप्ट का है। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन है, मानव भाषा का अध्ययन करते हैं, study of human languages is. तो बताइए मानव भाषा का अध्ययन किस में करते हैं? तो देखिए भाषा विज्ञान में करते हैं मानव भाषा का अध्ययन। तो फोर्थ नंबर राइट आंसर। निम्नलिखित में से गुफा चित्रों में से सबसे पुराने चित्र कौन से हैं? Which of the following cave paintings is the oldest? तो ऑप्शन देखिए और बताइए इनमें से सबसे पुराने चित्र, और राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा। एलोरा की गुफाओं के जो चित्र हैं ये सबसे पुराने। देखिए बिंबावती देवी ये किस प्रकार के लोग के किस प्रकार के नृत्य के लिए सुविख्यात हैं? Bimbavati Devi is well known for which type of dance? तो 20 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए।
तो ये जो है ये आपकी मणिपुर के लिए प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थाईलैंड की मुद्रा क्या है? The currency of Thailand. तो बताइए थाईलैंड की मुद्रा। तो थाईलैंड की जो करेंसी है उसका नाम है थाई बात। तो ऑप्शन नंबर सी में आपको दिख रहा होगा बात, तो यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। 22 नंबर क्वेश्चन है, भूटान की राजधानी क्या है? The currency of Bhutan. तो 22 नंबर बताइए। तो भूटान की रोज जो राजधानी है वो है Thimphu. C number right answer. Question है, वरुण नौसेना अभ्यास 2022 ये किसके बीच हुआ? From whom between Varun navy practice naval practice 2022 happened. 23 number question है। ये जो हुआ नवल प्रैक्टिस 2022 ये भारत और फ्रांस के बीच में हुआ। तो ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए डूरंड कप 2022 ये किसने जीता? Who won Durand Cup 2022। तो बेंगलुरु एफसी जो टीम है ये पहली बार डूरंड कप जीती है, तो इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है। लास्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए, साहित्य में नोबेल प्राइज़ 2022 ये कौन जीता है? Who won Nobel Prize 2022 in literature. तो 25 नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर बताइए। तो साहित्य में नोबेल प्राइज़ जिन्होंने जीता है वो है Annie Ernaux. Option number C Annie Ernaux इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो ये था जीके सेक्शन के 25 क्वेश्चन। बिल्कुल ऐसे ही पेपर आपका तैयार किया जाता है, अलग अलग चैप्टर से एक एक क्वेश्चन रखे जाते हैं। तो हर एक चैप्टर से हमने क्वेश्चन रखे हैं और लेवल लगभग मीडियम था, हार्ड लेवल का नहीं बनाया है। तो जीके में आपका स्कोर क्या रहा कमेंट करिएगा, 0.25 नेगेटिव मार्किंग के साथ। तो जिनके पास महा पीडीएफ नहीं है इस महा पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। ये 2-4 नंबर दिलाने वाली पीडीएफ नहीं है, इस पीडीएफ से आपका ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस है, तो ऑलमोस्ट सारे नंबर आपको इसी पीडीएफ से देखने को मिलेंगे। Navy MR की ये महा पीडीएफ है जिसमें साइंस, गणित और ये आपका सामान्य ज्ञान, मैथ, जीके और साइंस तीनों सब्जेक्ट्स हैं आपके इसमें। YouTube क्या आते हैं, पहली बार full syllabus official syllabus chapter wise तैयार किया गया है। कॉस्ट इसका 199 है और हिंदी और इंग्लिश दोनों में तैयार किया गया है। जनरल मैथ्स का इंडियन Navy सिलेबस प्रोवाइड करता है, सॉइल, रिवर, माउंटेन, अवार्ड, तो इन सभी चैप्टर से किसी 100, किसी से 50, किसी से 150, किसी से 170 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ हमने ये पूरे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस आपको 1500 दिए हैं। 1000 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए हैं जीके के, तो 2500 क्वेश्चन ये हो गए। अब साइंस में सभी चैप्टर से मिला के किसी से 100, किसी से 150, चैप्टर वाइज पूरा जो ऑफिशियल सिलेबस है 1000 क्वेश्चन, 3500 हो गए। मैथमेटिक्स में थोड़ी सी भी दिक्कत है, आपको लग रहा है मैथ नहीं निकलेगा, ये 500 क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लेना, पूरा का पूरा मैथ आपका निकल जाएगा। जो हम प्रैक्टिस पेपर में मैथ करवा रहे हैं बहुत ईजी करवा रहे हैं, लेकिन जो आपके एग्जाम में मैथ आएगी वो इस पीडीएफ में जो मैथमेटिक्स दी है बिल्कुल same to same ditto mathematics आपको छपी मिलेगी। तो इस पीडीएफ का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन पे सबसे ऊपर दिया हुआ है, या फिर डिस्क्रिप्शन पे मेरा नंबर दिया हुआ है, उसी नंबर पे पेमेंट करना है और उसी नंबर पे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट आपको भेज देना है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी।
अब देखिए ये पे साइंस है, साइंस का पहला क्वेश्चन और इस टेस्ट का क्वेश्चन नंबर 26। जब लिफ्ट ऊपर की ओर आ जाती है तो लिफ्ट में स्थिर जो पिंड है उसका भार, weight of fixed body in lift when lift goes upwards. तो राइट आंसर बताइए, पिंड के भार पे क्या प्रभाव पड़ता है? तो पिंड का जो भार है वो बढ़ा हुआ प्रतीत पर होता है, इंक्रीज होता है। ए नंबर राइट आंसर होगा, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है। देखिए एक वस्तु तब तक तेजी से बढ़ती रहेगी जब तक कि an object will continue to accelerate until the. तो 27 नंबर क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करके ऑप्शन पढ़िए और जवाब दीजिए। एक वस्तु तब तक तेजी से बढ़ती रहेगी जब तक इस पर जो परिणामी बल है वो शून्य नहीं हो जाता। तो डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका जो गलनांक है, मेल्टिंग पॉइंट है, उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? Increasing the pressure of on ice causes its melting point. तो बर्फ़ का अगर आप दाब बढ़ा दोगे तो जो उसका गलनांक है, मेल्टिंग पॉइंट है, वो बढ़ेगा नहीं है, वो घट जाएगा। ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैक अंकों का प्रयोग वेग के संबंध में किया जाता है। Mach numbers are used in relation to velocity. 29th number question का राइट आंसर बताइए। मैक अंकों का जो प्रयोग है ये ध्वनि के वेग के संबंध में किया जाता है। ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। 30 नंबर, निम्न में से किस परमाणु के नाभिक में एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता है? Which of the following atoms does not have a single neutron in its nucleus. 30 number question का राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। इनमें से जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता है। 31 नंबर क्वेश्चन, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक बताइए। The SI unit of specific resistances. तो 31 नंबर क्वेश्चन, विशिष्ट प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक है वो है ओम मीटर। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोहे से जिंक लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? The process of coating zinc with iron is called. 32 number, तो इसको कहते हैं गैल्वेनीकरण। बी नंबर राइट आंसर होगा। अच्छा, जो गैल्वेनीकरण है इसको हिंदी में यसदीकरण भी कहते हैं, यसद लेपन। अगला क्वेश्चन, मवेशी खाना के आसपास कौन सी हानिकारक गैस की अधिकता होती है? Which harmful gas is in excess around cattle food. तो 33 का राइट आंसर टेक करिए। कौन सी हानिकारक गैस की अधिकता होती है? तो मीथेन की होती है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, मध्यरात्रि सूर्य, इसका अर्थ क्या है भैया? What does midnight sun means. 34 का राइट आंसर। तो मध्यरात्रि सूर्य का जो अर्थ है वो है सूर्य का ध्रुव वृत्त में देर तक चमकना।
डी नंबर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। 35th number देखिए, न्यूटन की गति का तृतीय नियम निम्न के संरक्षण का नियम है। Newton's third law of motion leads to law of conservation of. 35th number question, Newton की गति का तृतीय नियम किसके संरक्षण का नियम है? ये संवेग के संरक्षण के नियम है। डी नंबर क्लिक किया तो आपका जो आंसर है वो राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, भूकंप या विस्फोट जैसे आवेग से उत्पन्न लोचदार तरंग को कहा जाता है। An elastic wave generated by an impulse such as an earthquake और एन एक्सप्लोजन is called. तो 36th number question है, भूकंप या विस्फोट जैसे आवेग से उत्पन्न लोचदार तरंग को भूकंपी तरंग कहते हैं। डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेरिस्कोप को बनाने में कौन सा दर्पण प्रयोग होता है? Which mirror is used in making periscope. तो 37th number question है, पेरिस्कोप बनाने में प्लेन दर्पण का यूज़ किया जाता है। थर्ड नंबर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हीलियम के नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? How many protons are there in the nucleus of helium. 38th number question है, राइट आंसर बताइए। तो हीलियम के नाभिक में 2 प्रोटॉन होते हैं केवल। तो बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन बम ये किस प्रक्रिया पर आधारित है? On which process is the hydrogen bomb based. 39th number question, right answer इसका option number B. Hydrogen bomb जो है ये आपका नाभिकीय संलयन पर आधारित है। परमाणु बम जो है वो आपका नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। और दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। साइंस का लास्ट क्वेश्चन है, अग्निशामक में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? Which gas is used in fire extinguisher. अच्छा, अग्निशामक मतलब आग बुझाने वाला। अब बताइए आग बुझाने वाले में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें किया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग अग्निशामक में, CO2 का। तो राइट आंसर सी नंबर। तो ये थे साइंस के 15 क्वेश्चन। अब बताइए आपका जवाब क्या रहा। और इतनी ही स्पीड से आपको एग्जाम में भी करना है, क्योंकि अभी 15 से 16 मिनट हुए हैं, हमने साइंस और जीके ख़त्म कर दी है। अब बचे हुए टाइम में आपको मैथ में टाइम देना होगा। हम जो भी आपको प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं उसमें जो जीके और साइंस करवा रहे हैं बिल्कुल ऐसे एग्जाम में आएगा, लेकिन जो मैथ आपको करवा रहे हैं वो थोड़ा ईजी लेवल करवा रहे हैं, क्योंकि मैथ पढ़ाता नहीं हूँ और अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं मैथ के अच्छे क्वेश्चन आपको करवा सकूँ। तो मैथ जो है हमारी महा PDF में जो हमने 500 क्वेश्चन दिए मैथ के, वो तैयार कर लेना, सिर्फ मैथ आपका उससे निकल जाएगा और उसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में।
चलिए अब मैथ सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41, किसी वर्ग का क्षेत्रफल 144 वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है तो उसके विकर्ण की लंबाई सेंटीमीटर में कितनी होगी? If the area of a surface square is 144 square centimetre then what will be the length centimetre of its diagonal. तो देखिए किसी भी वर्ग का जो क्षेत्रफल है वो दिया है 144 सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा स्क्वायर, भुजा मतलब ए स्क्वायर। तो यहाँ से अगर ए की वैल्यू निकालोगे तो ये अंडर रूट 144 हो जाएगा। अब ए बराबर अगर अंडर रूट के बाहर निकालोगे तो ये 12 आ जाएगा। तो ए भुजा की लंबाई कितनी आएगी? ए बराबर 12 सेंटीमीटर। विकर्ण निकालना है आपको। देखिए विकर्ण बराबर फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, विकर्ण बराबर होता है ए रूट टू, ए बाहर होता है रूट टू अंदर होता है। ए मतलब भुजा, तो भुजा कितना हो गया 12 और रूट टू, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है एक 300 मीटर लंबी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को 50 मीटर प्रति सेकेंड की गति से 10 सेकेंड में पार करती है। अब प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या होगी? A 300 meter long train crosses a platform with a speed of 50 meters per second in 10 seconds. What will be the length of platform? तो आपको यहाँ पे प्लेटफॉर्म की लंबाई बतानी है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आते हैं और कैसे करना देखिए। सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला पता होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो यहाँ से आपको क्या निकालनी है? प्लेटफॉर्म की दूरी निकालनी है। तो अच्छा, चाल कितनी दी हुई है? चाल दी हुई है 25 मीटर पर सेकेंड। दूरी, तो ऐसे क्वेश्चन में जब दूरी लिखेंगे तो 300 केवल नहीं लिखेंगे, इसमें हम प्लेटफॉर्म की जो दूरी है वो भी लिखते हैं, पूरी कंप्लीट दूरी। तो दूरी में लिखेंगे 300 प्लस प्लेटफॉर्म की दूरी P। समय कितना दिया हुआ है? समय दिया हुआ 10 सेकेंड का। अब इसको अगर सॉल्व करोगे तो ये 10 को उधर जाएगा तो ये 500 हो जाएगा। ये आपका हो जाएगा 300 प्लस P। अब 300 को इस साइड कर दो तो ये 500 माइनस 300 इक्वल P। तो P बराबर यहाँ पे कितना आ गया? 200। प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है वो कितनी निकल के आई? 200। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। क्वेश्चन देखिए, हल करें 264 divide by 11 into 10, solve it 264 divide by 11 of यहाँ पे का होना चाहिए, 11 11 का 10, 11 ऑफ 10। तो ये लिखा है ऐसे 264 डिवाइड बाई 11 का 10, तो इसको हम लिखेंगे ऐसे 264 डिवाइड बाई 11 इंटू 10। अब यहाँ पे इसका गुणा नहीं करेंगे, पहले हम इसका इसमें भाग करेंगे। तो 11 का भाग जब 264 में करेंगे तो 11 दूनी 22 और 4, 11 चौको 44, तो ये 24 हो गया इंटू 10, ये हो जाएगा आपका 240। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। जल्दबाजी में अगर आपने 11 का 10 में गुणा किया फिर डिवाइड किया तो गलत हो जाएगा। देखिए किस धनराशि पर 5% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से 6 वर्ष का साधारण ब्याज 9000 होगा। On which sum of money the simple interest for 6 years at 5% per annum simple interest will be 900। तो 44 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करिए। देखिए इसमें आपसे पूछा क्या गया है, आपसे प्रिंसिपल पूछा गया P बराबर, तो P बराबर होता है simple interest into 100 upon rate of interest into time. ये सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला है जिससे हमने प्रिंसिपल निकाला। P बराबर सिंपल इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, 900 into 100, rate of interest 5, time 6। अब इसको डिवाइड करना है आपको। अच्छा, इसको 3 से काटोगे 2 बार जाएगा, इसको 3 से काटोगे 300 बार जाएगा, 2 से इसको 300 को काटो ये 150 बार गया। अच्छा, 5 से इसको काटो 30 बार गया, 30 इंटू 100 कितना हो गया आपका 3000। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीन संख्याएं 4:8:2 के अनुपात में है। अब सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर 54 दिया है, तो पहली संख्या आपको बतानी है। तुम इन संख्याओं को इस तरीके से लिख सकते हैं एक्स के रूप में ऐसे, ठीक। अब यहाँ पे आपसे बोला गया सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के अंतर, सबसे बड़ी संख्या 8x है और सबसे छोटी आपका 2x है, इनका अंतर दिया हुआ है। तो 8x minus 2x बराबर कितना दिया हुआ है 54, तो ये कितना हो जाएगा 6x बराबर 54। तो अच्छा x बराबर कितना हो जाएगा, 6 से ये डिवाइड हो जाएगा, कितनी बार जाएगा 9 बार। x की वैल्यू 9 आ गई। अब आपसे पूछा गया सबसे छोटी संख्या का अंतर इतना दिया, तो सबसे पहली संख्या आपको बतानी है। तो पहली संख्या 4x है, 4x बराबर 4 इंटू 9, नचो का 36। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, 6 और 18 का तृतीय अनुपाती ज्ञात करना है। Find the third ratio of 6 and 18। अब देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तृतीय अनुपाती तो इसका एक फॉर्मूला होता है। ए बी सी में से आपसे तृतीय अनुपाती का मतलब सी पूछा गया है, तो सी बराबर जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी बराबर बी स्क्वायर अपॉन ए। यहाँ पे बी आपका 18 है, ए आपका 6 है, तो 18 का स्क्वायर मतलब 18 इंटू 18 अपॉन ए मतलब 6। इसको इससे कट करोगे 3 बार जाएगा, 18 के 3 में गुणा करोगे 54 आएगा। सी नंबर राइट आंसर होगा। फॉर्मूला याद होगा तो कर लोगे। एक क्वेश्चन है 441 गुणा 519 620 गुणा 205। अब इसका यूनिट डिजिट पूछा गया है, इसको मल्टीप्लाई करो और इसका यूनिट डिजिट निकालो। तो देखिए मल्टीप्लाई करने में टाइम लगेगा। जब भी कुछ संख्याओं का मल्टीप्लाई करना है, अगर कोई संख्या है जिसके लास्ट में 0 है तो मल्टीप्लाई जब करोगे तो जो आंसर आएगा वो 0 ही आएगा, मतलब जो यूनिट डिजिट उसका होगा वो 0 आएगा। तो इसलिए इसका option number D right answer होगा। आप गुणा करके देख लो, जो भी आंसर आएगा उसका जो यूनिट डिजिट होगा वो 0 ही रहेगा। अगला क्वेश्चन, 7 अंकों की सबसे छोटी तथा 5 अंकों की सबसे बड़ी संख्या का अंतर ज्ञात कीजिए। Find the difference between the smallest 7 digit number and the largest 5 digit number. 48th number question. जब भी आपसे किसी भी कितने भी अंकों की छोटी संख्या पूछा जाए, मान लीजिए आपसे 6 अंकों की छोटी संख्या पूछी गई है, तो फिर आपको क्या करना है, 7 अंकों की पूछी गई तो 6 0 लिखने हैं और 1, तो ये 7 अंकों की सबसे छोटी हो गई। जब आपसे कोई भी संख्या, कोई किसी कितने भी अंकों की बड़ी संख्या पूछी जाए तो आपको सिर्फ उतनी बार 9 9 लिख देना है, ये उतने अंकों की सबसे बड़ी हो जाएगी। अब इनका अंतर निकालना है तो इनका अंतर निकालोगे तो इतना आएगा, ठीक। तो सी नंबर, हाँ सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा है 1/10, 6/100 और 12/1000 को हल करना है। क्या लिखा है, 1/10, 6/100 और 12/1000। तो देखिए इसका एलसीएम लेंगे, क्या होगा 1000, 10 से डिवाइड करेंगे 100 आएगा, 100 से डिवाइड करेंगे 60 हो जाएगा ये, इसको 1000 डिवाइड करेंगे 12 आएगा। 160 172, 172 बटे 1000 डिवाइड करोगे तो 0.172, C number right answer.
अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है अंडर रूट 0.000.000484 आपको निकालना है। देखो ये अंडर रूट के अंदर क्या लिखा हुआ है, 0.000484। ठीक, अब आपको करना ये है कि पहले तो आपको ये दशमलव हटाना है। दशमलव हटाएंगे तो 3 और 3 6 अंक बाद 6 अंक 0 नीचे आ जाएगा, तो ये बचेगा 484 और ये बचेगा 1 के बाद 1 2 3 4 5 6। अब 484 का अगर वर्गमूल निकालोगे तो ये कितना होता है, 22 होता है, और ये 6 0 है तो 3 0 बचेगा जब वर्गमूल निकालोगे। अब 3 1000 से अगर डिवाइड करोगे तो .022 हो जाएगा। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। हाँ हो गए। तो ये थे आज के 50 क्वेश्चंस का पूरा पेपर। अब आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपका जीके में कितना रहा, आपका साइंस में कितना रहा। मैं वीडियो के बीच में बताया था कि जो जीके है ऐसे एग्जाम में आती है, साइंस भी ऐसे ही एग्जाम में आती है, मैथ थोड़ी अच्छे लेवल की आती है, मैथ मैं करवाता नहीं हूँ, तो इस प्रैक्टिस पेपर को कंप्लीट करने के लिए थोड़ी हल्की लेवल की, हल्की ईजी लेवल की मैथ रखी है। जो महा PDF में मैथ दी हुई है बिल्कुल सेम टू सेम डिट्टो वैसे ही मैथ आएगी। उन सभी क्वेश्चंस को आप छाप लेना, एग्जाम में आपको ज़रूर देखने मिलेंगे। अच्छा, टोटल आप स्कोर बताइए और ये वीडियो कैसी लगी, ये पेपर कैसा लगा, वो भी कमेंट बॉक्स में लिखा करिए, सभी कमेंट देखता हूँ। और 0.25 निगेटिव मार्किंग के साथ बताइए। महा PDF नहीं डाउनलोड करी तो Navy MR में अगर आपको सिलेक्शन लेना तो एकमात्र ऐसा PDF है आपका फुल सिलेबस चैप्टर वाइज, इसको आप तैयार कर लीजिए, आपका जो Navy MR का एग्जाम है आप जरूर निकालोगे। 9559251198 ये मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है और इसी नंबर पे गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम सब चलता है। तो 199 का आपको पेमेंट करना है जो कि आपका MR का PDF का कॉस्ट है, और इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेज देना है। तो जो PDF है वो मैं आपको इसी व्हाट्सएप पे भेज दूंगा और व्हाट्सएप से आप डाउनलोड कर लेंगे और उसके बाद उसको पढ़ के अपनी तैयारी करेंगे और एग्ज़ाम ज़रूर आप निकाल लेंगे। ठीक है, बाकी मिलते हैं इस वीडियो में। पेपर कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Bye, all the best.